हेलो दोस्तों, मैं उमाशंकर आपको अपना चैनल ट्रिकी बाय US GUPTA में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं jac board परीक्षा 2024 के 9th class में पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आया हूं, इसीलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज मैं 9th class के विद्यार्थियों के लिए इंग्लिश का एमसीक्यू क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो आपको फाइनल एग्जाम जो 1 मार्च को होने वाला है उसमें तहलका मचा देगा दोस्तों, इसीलिए आप इस वीडियो पर बने रहिएगा। चलिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि सबसे पहले आप पहले आपको एक पैसेज दिया रहेगा, अर्थात read the passage given below and choose the correct option to answer the question. अर्थात आपको यहाँ पर एक पैसेज दिया हुआ रहेगा, उसको सही ढंग से आपको देखना है और उसी के अनुसार ही आपको आपका क्वेश्चन पूछेगा। तो चलिए पैसेज बनाने से पहले आपको पैसेज के तरीका जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर पैसेज पढ़ने पढ़िएगा तो उसमें ज़्यादा समय लगेगा। इसीलिए आप इसे हल करने के लिए, चाहे इसे आंसर लिखने के लिए, सबसे पहले आप क्वेश्चन को पढ़िएगा और क्वेश्चन में जो लास्ट पॉइंट मिलता है उसको आप जो पैसेज दिया हुआ है उस पैसेज को देखकर उसी में मिलाइएगा। इसका लास्ट उसका भी लास्ट, क्वेश्चन का लास्ट और पैसेज के लास्ट में जो वर्ड मिल जाता है उससे आप आंसर बना सकते हैं। तो चलिए हम आपको बहुत ही शॉर्ट तरीके से बताने वाला हूं ताकि यह वीडियो लॉन्ग ना होके, इसीलिए आप चलिए यहाँ पर हमारा क्वेश्चन करा है दिस पैसेज इज अबाउट, अर्थात इस पैसेज का पैसेज क्या है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन कह रहा है man is dependent on animals and plant for, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, all of this above, above. इसके बाद नेक्स्ट करा what what step या steps the country countries has taken to sir grounded wild wild life, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, all of this. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है one group one group of animals which has become indicate in इनिएट, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करा है according to the passage what is the reason behind Extinction of dinosaur. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, change the environment. इसके बाद नेक्स्ट है the synonyms of the word description is, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट है man's dependence on animals and plant can not be ignored, the preposition in the given sentence is, इसमें कौन सा प्रीपोजिशन का उपयोग किया गया है अर्थात दिया गया है, इसको बारे में बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ऑन, जो यहाँ पर आप देख रहे हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है द एनोमन्स ऑफ एक्सपेंडेड इज, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है choose the correct option given in question nine twenty नौ से लेकर आपको चौदह तक क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा, उसमें आप लोग को एप्लीकेशन रहेगा, एप्लीकेशन को सही ढंग से देखिएगा और वहाँ पर क्या क्या भरा जाएगा उसके बारे में आपको यहाँ पर देखना है। तो चलिए देखिए, जिस तरह से यहाँ पर एप्लीकेशन आप देख रहे हैं, ये आपका एप्लीकेशन दिया हुआ रहेगा। देखिए यहाँ पर नाइन जो क्वेश्चन देख रहे हैं यहाँ पर है, इस तरह से आपको दिया रहेगा, उसी के हिसाब से आपको भरना है। यहाँ पर खाली स्थान दिया हुआ है, उसी को देखिएगा और उससे रिलेटेड आपका क्वेश्चन यहाँ पूछेगा, अब आपको बताना है। तो चलिए देखिए यहाँ पर क्वेश्चन हमारा पूछ रहा है, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं किस पर पत्र लिखा हुआ है। तो जैसा हम देख रहे हैं तो ये हेडमास्टर जी के पास पत्र लिखा हुआ है, इसीलिए यहाँ पर हमको यहाँ पर आपको कैपिटल का भी ध्यान देना है, इसीलिए right answer option number A हो जाएगा, क्योंकि ए में ही अच्छा ढंग से लिखा हुआ है। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर देख रहे हैं, आपको समझने के लिए मैंने जूम कर दिया है। इसके बाद देखिए टेन नंबर में क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर I am लिखा है, तो I am, I am from fever, अर्थात I am from, तो सुप्रीम फ्रॉम फीवर हो जाएगा। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दस का ऑप्शन नंबर डी सुप्रीम। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, इसके बाद आपको यहाँ पर देखना है कि इलेवन में क्या होगा और ट्वेल्व में क्या होगा, उसको बारे में यहाँ पर बताना है। तो चलिए मैं नीचे आपको बता देता हूँ। इलेवेंथ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जबकि यहाँ पर देखिए यहाँ पर आप किसके पास पत्र लिख रहे हैं, तो हेडमास्टर जी के पास पत्र लिख रहे हैं, इसीलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ऑब्डिएंट।
इसके बाद आपका choose the correct option and answer this following question. आपको क्वेश्चन पूछेगा, उसी के हिसाब से आपको क्वेश्चन का आंसर बताना है। यहाँ पर ग्रामर आ जाता है। तो यहाँ देखिए माई ग्रैंड मदर खाली स्थान है मी स्टोरी लास्ट नाइट, तो इसमें क्या भरा जाएगा, तो इसका right answer option number B हो जाएगा टोल्ड। इसके बाद कह रहा है the passive voice of someone has stole stolen by book is, तो इसको आपको पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो पैसिव वॉइस में चेंज करने के लिए आपको फर्स्ट वाला को लास्ट में, लास्ट वाला को फर्स्ट में करना रहता है और बी फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो चलिए देखिए हम इसका पैसिव वॉइस बनाते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यहाँ देखिए जो लास्ट में ऑब्जेक्ट को हम लोग सब्जेक्ट बना देते हैं, सब्जेक्ट को हम लोग ऑब्जेक्ट बना देते हैं और बी फॉर्म का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ देखिए माई, यहाँ देख रहे हैं हैज है, तो यहाँ पर देखिए हैज, यहाँ पर देख रहे हैं कि तीसर का रूप आ जा रहा है, तो तीसर का रूप आता है तो बी फॉर्म का तीसर का रूप बीन होता है, तो माई इसका हो जाएगा my book has been stolen. इसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है रमन खाली स्थान a pen when I entered is his room, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B was writing. इसके बाद नेक्स्ट है it is very dangerous to enter, खाली स्थान है। इस बार इसके बाद है the imaging events इमेनी कैंस, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इन टू। इसके बाद नेक्स्ट है the man Robert मी खाली स्थान माई प्रोन्सिपलेशन, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ऑफ। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखिए कह रहा है the indirect speech of the teacher said comma inverted comma the sun rise in the east. तो सबसे पहले आपको इनडायरेक्ट से डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाने का एक ट्रिक होता है जिसको हम लोग याद करते हैं सन बटा वन टू थ्री। सन बटा वन टू थ्री क्या है, तो सन बटा वन टू थ्री अर्थात से फर्स्ट एक वन से हो जाता है फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार और थर्ड पर्सन नो चेंज होता है। इसमें कोमा इन्वर्टेड कोमा को हटाकर डेट लगाया जाता है और इसमें पर जो आप देख रहे हैं रिपोर्टिंग स्पीच और रिपोर्टेड वर्ब होता है, कोमा इन्वर्टेड कोमा के अंदर रहता है रिपोर्टिंग, रिपोर्टिंग रिपोर्टेड स्पीच होता है, जबकि कोमा इन्वर्टेड कोमा के बाहर होता है रिपोर्टिंग वर्ब होता है। उस सबको जानना होगा और उसके अनुसार ही भरना होगा। अगर आपका यह पास्ट टेंस में होगा तो इसको भी आप पास्ट टेंस में कर सकते हैं। अर्थात अगर प्रेजेंट इंडेफिनिट में तो होता है तो पास्ट इंडेफिनिट में कर देंगे। अर्थात ऐसे समझिए कि प्रेजेंट इंडेफिनिट प्रेजेंट का पास्ट में, अर्थात पहला को पहला से, दूसरा को दूसरा से, तीसरा को तीसरा से, चौथा को चौथा से और पास्ट इंडेफिनिट को पास्ट परफेक्ट से और पास्ट कंटिन्यूअस को पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस के नियम से बदलते हैं। तो आपको दो क्वेश्चन इससे आता है, इसीलिए इसे पूरी तरह से देख लीजिएगा। तो चलिए देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर हम लोग टी-, द टीचर, हम लोग से को टोल्ड में बदल सकते हैं, लेकिन अगर उसको बदलने से पहले आपको यहाँ पर सब्जेक्ट दिया होगा तभी आप टोल्ड लिख सकते हैं, अगर नहीं सब्जेक्ट दिया हुआ हो तो आप नहीं लिख सकते हैं। तो चलिए देखिए यहाँ पर, तो द टीचर सैड, तो यहाँ पर भी हो जाएगा the teacher said, comma inverted comma को हटाकर डेट लगाएंगे। यहाँ पर हम देख रहे हैं, तो जो आप यहाँ देख रहे हैं यह आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट का है, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट का है तो उसको पास्ट इंडेफिनिट के अनुसार बदलेंगे। तो चलिए यहाँ पर the teacher, the teacher said, comma inverted comma को हटाकर डेट लगा दिए। यहाँ पर देख रहे हैं द सन, द सन हमारा थर्ड पर्सन है, तो थर्ड पर्सन में नो चेंज होता है, इसीलिए द सन। अब द सन के साथ क्या लगेगा, तो इसका यहाँ पर हो जाएगा, आप जो देख रहे हैं ऑप्शन में यहाँ पर रिस हो जाएगा इन द ईस्ट. इस तरह से आप यहाँ पर बना सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही, ए, सी सही हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है in the indirect speech of he said to me, comma inverted comma I am, I am writing a letter. तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका he told me that he was writing a letter. इसका ऑप्शन नंबर सी होगा, इसका भी right answer option number C हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर मॉडल से क्वेश्चन पूछ रहा है, आपको मॉडल को याद होना चाहिए। मस्ट मतलब होता है अवश्य के लिए, कैन, कैन का होता है सकना, और मे का होता है जरूरी, और शुड का भी चाहिए के अर्थ में होता है, आपको जानना होगा। तो चलिए यहाँ पर खाली स्थान you tell me why you are weeping, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B can, can you tell me. इसके बाद कह रहा है the passive voice of you are playing cricket. चलिए यहाँ पर पैसिव वॉइस आ जाता है, पैसिव वॉइस आता है तो पैसिव वॉइस में हम बोले थे कि फर्स्ट वाला को लास्ट में, लास्ट वाला को फर्स्ट में, और इसके बाद बी फॉर्म का प्रयोग करते हैं, अर्थात सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बना देते हैं और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना देते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा क्रिकेट, यहाँ पर देख रहे हैं कि प्लेइंग है तो cricket is winning played by us, अर्थात ऑप्शन नंबर आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं तो बेरीज खाली स्थान when, when they are hungry, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका बी कैरी हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर read the excerpt given below and choose the correct option to answer the question, अर्थात आपको यहाँ पर क्वेश्चन दिया, आपका एक यहाँ पर पैसेज, पैसेज के रूप में, अर्थात कुछ यहाँ पर पॉइंट पोएम के हिसाब से दिया हुआ रहेगा, उसको अच्छी ढंग से पढ़ना है और उसके अनुसार ही आपको आंसर बताना है। तो चलिए देखिए यहाँ पर आपको नहीं आता होगा तो यहाँ पर आप डायरेक्ट देखिएगा कि इसमें कौन सी लास्ट वाला पॉइंट मिलाइएगा, लास्ट वाला से आपको आंसर मिल जाएगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं क्वेश्चन यहाँ क्या कह रहा है, the given lines are from the poem. इस लाइन में किस पोएम का प्रयोग किया गया है, अर्थात इसका स्टोरी क्या है, कि किस लाइन पर आधारित है, तो यहाँ पर आपको ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। इसके बाद नेक्स्ट है these line are compose by, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ कह रहा है these line are complete by, तो इसका ऑप्शन नंबर ए बोल दिए थे। इसके बाद नेक्स्ट है who is here in, in the third line, third line किसके लिए कहा गया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C an old ladies के लिए। इसके बाद कह रहा है choose the correct option and answer the following question. Marriage was खाली स्थान आर ओल्ड, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो बुक से आपका पूछा गया है, तो इसका right answer option number C हो जाएगा 11। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कह रहा है who had learn to the play open the mind and body to the sound and variation, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट है the musical instrument which the improvements encourages abroad was, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट है during the second world war of which thing a student demanded scarcity in the market, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो इसी तरह से मैं आप लोगों को आंसर यहाँ बताते जा रहा हूँ, आप यहाँ ध्यान देते जाइएगा। चलिए इसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं यहाँ पर। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है the poem wind is composed by, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट है जेनुलेंटेन वाज क्लाम्स, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी फादर्स। इसके बाद नेक्स्ट है the only womens in the world who had selected Mount Everest twice was, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Santosh Yadav. इसके बाद नेक्स्ट है the, the name of the little girls was, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A KG crazy. इसके बाद नेक्स्ट है the child went to a fair with his, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पेरेंट्स। इसके बाद who could weave out Ellen's story and anecdote, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है from who had the grandfathers about to, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट है who grew fat like a stick said scrubbed ball, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट है the stout of the happy prince was covered with, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद नेक्स्ट है Imrama is a small town is, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो आई होप ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।